हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SOB versus WEF Dream11 stats plus info, यानी Southern Brave versus Welsh Fire के बीच में जो आज का मैच खेला जाएगा उसके बारे में बात करने वाले हैं, the hundred के मेंस मैच के बारे में। यहाँ पे आपको बता दूं दोस्तों, यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं तो कुल मिलाकर 1,74,000 के करीब लोग टेलीग्राम में जुड़ चुके हैं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आपने ज़रूर आ जाना है। सबसे आसान तरीका भी आपको दिखा दूँ अगर, तो वो देखो टॉप का कॉमेंट रहेगा, यानी कि सबसे ऊपर के कमेंट पे आप जाके देखोगे वहाँ आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। अभी आप चैनल के वीडियो सेक्शन पे हैं, जब आप वीडियो सेक्शन से लास्ट सेक्शन अबाउट सेक्शन पे आ जाएंगे तो आपको वहाँ पे लिंक्स मिल जाएंगे। आप यहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, जहाँ पे जुड़ना हो जुड़ सकते हो। सब्सक्राइब करना ना भूलना, वो भी बहुत ज़रूरी है। सब मुझे बहुत अच्छे से बताना होता है क्योंकि बहुत लोग हैं जो हमारे नाम पे पैसे लेकर टीम दे रहे हैं। आप किसी के भी झांसे में ना आए, बहुत ऐसी फेक चीज़ें आजकल हो रही है। Original cric11 forecast link top के कमेंट में और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी है। बेस्ट तो मैंने आपको तरीका बता ही दिया है। अब दोस्तों बात करें the venue क्या है, रोज़ बॉल साउथहैम्पटन बहुत अच्छा ग्राउंड है, आपको पता ही होगा, एजेस बॉल भी इसका नाम रखा गया है। यहाँ पे जितने मैचेस हुए हैं रिसेंट में वो भी हम डिस्कस करेंगे, दो दो हंड्रेड के मैच। लेकिन उससे पहले बैट्समैन को काफ़ी अच्छे रन देखने को मिले हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में। हालांकि the hundred में भी रन हुए हैं, लेकिन आप देखो पहले मैच में वन फिफ्टी बना, दूसरे मैच में थोड़े से कम बने, लेकिन चेजिंग टीम ने जीता ये मैच भी। चेजिंग टीम का थोड़ा यहाँ पे आप कह सकते हो पड़ना भारी रहा है। हालांकि स्पिन को विकेट्स मिले हैं बीस में से ग्यारह। पहले मैच में तो चलो फास्ट ने पाँच लिए, चार स्पिन ने, लेकिन दूसरे मैच में सेवन स्पिनर्स लेके गए जबकि चार फास्ट बॉलर्स। तो स्पिन यहाँ पे थोड़ा अच्छा लेकर चल सकते हो आप, इवन फास्ट बॉलर्स को भी प्रेफर कर सकते हो, because अगर स्पिनर प्रेशर बनाते हैं तो डेथ में भी विकेट्स जाती ही हैं। तो फास्ट बॉलर्स और स्पिनर्स दोनों को ही ले सकते हो। थोड़ा बॉलर्स पे ध्यान दोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। हालांकि इस मैच में कुछ ऐसे बैट्समैन हैं जिनको हम बिना लिए नहीं जा सकते, तो तीन से चार बैट्समैन हैं, उन पे भी हमें गौर करना है। वेल्श फायर की बात करें तो टीम थोड़ा स्ट्रगल कर रही है, छः में से दो मैच जीते हैं, चार हारे हैं। आज इनके लिए जीतना ज़रूरी है, अगर इनको अपनी उम्मीद आगे रखनी है अगले राउंड में जाने के लिए तो ये पूरे दमखम लगाने वाली है जीतने को। अगर हारती हैं तो अगले मैच में ये अपने बेंच प्लेयर्स को ही टेस्ट करने वाले हैं, जिनको मौका नहीं मिला उनको खिलाने वाले हैं। टीम में कुछ अच्छे प्लेयर्स हैं जो बेंच पे हैं, अभी देखते हैं आज उनको मौका मिलता है कि नहीं, बट यहाँ पे फिलहाल ये टीम रेगुलरली खेल रही है। स्पिनर ग्रेम वाइट को मुझे लगता है टीम चेंज कर सकती है, हालांकि ये स्पिन को विकेट एडवांटेज देता है, बट कहीं ना कहीं उनका परफॉर्मेंस खास आया नहीं है अभी तक। हालांकि डोमेस्टिकली उन्होंने जो इंग्लिश टी ट्वेंटी लीग है जिसे हम देखते हैं काउंटी क्रिकेट में, बहुत विकेट्स निकाली है वहाँ पे इन्होंने। लियो फ्लेचर एक अच्छे फास्ट बॉलर, यहाँ पे हेल्प नहीं हुआ है, लेकिन फास्ट बॉलर भी अच्छे हैं और लास्ट में हिटिंग भी कर लेते हैं। अगेन डेविड पाइन इनके रहेंगे डेथ बॉलर, और बल्लेबाजी में जो इनके सबसे स्ट्रॉन्ग कड़ी रही है वो रही है ग्लेन फिलिप्स की, क्योंकि टॉप ऑर्डर के माफ़ करना यहाँ बेन डकेट और ग्लेन फिलिप्स मैं कहूँगा बेस्ट बैट्समैन, और इनके बेस्ट जो रहे हैं बेन डकेट रहे हैं, ग्लेन फिलिप्स नहीं। बेन डकेट क्यों बेस्ट रहे हैं, आप कंसिस्टेंसी देखो, forty two, fifty three, thirty two, sixty five, आखिरी दो मैचेस में ये नहीं चले तो टीम का परफॉर्मेंस भी उतना नहीं चला। कि टॉम बेंटन यहाँ पे इतना अच्छा परफॉर्मेंस दे नहीं पा रहे, प्लेयर में कैलिबर है लेकिन परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है। कुल मिला के आप देखोगे कुछ ऐसा ही टीम इनका।
बॉलिंग में देखोगे जेम्स निशम ने छह मैच में चौदह ओवर करके सात विकेट लिए तो ये बॉलिंग कम कर रहे हैं, लेकिन जब जब करते हैं विकेट निकालते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ चौदह ओवर का मतलब चौदह इंटू पाँच गेंद है, क्योंकि हर ओवर में पाँच ही गेंद आ रही हैं, ठीक है? नॉर्मल मैच की तरह छः गेंद नहीं, the hundred में पाँच बॉल्स होती हैं एक ओवर में। केज अहमद के छः मैच में सात विकेट है, अफगानिस्तान के स्पिन बॉलर हैं। डेविड पाइन, क्योंकि ये डेथ में डालते हैं, छः मैच में छः विकेट भी है और अच्छी खासी बॉलिंग कर लेते हैं। मैट मिलनेस तीन मैच में पूरे बारह ओवर है, इससे आपको पता लगता है ये बंदा भी आपको फुल ओवर देगा और तीन विकेट इनकी हैं। मैट क्रिचली बहुत अच्छे डर्बीशायर के, आपको पता है स्पिन बॉलर हैं, रन भी कर सकते हैं, खेलते हैं तो ट्राइबल रहेंगे। Jake Ball good death bowler, तीन मैच में दो विकेट है, बाकी इन सब में से कोई भी खेल सकता है because Ryan Higgins भी स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर हैं और टीम इनको मौका दे सकती है। ग्रेम वाइट भी स्पिन बॉलर हैं। इवन यहाँ पे ल्यूक फ्लेचर को हो सकता है टीम बाहर करके किसी और फास्ट बॉलर को लाना चाहे तो ला सकती है, क्योंकि टीम हार रही है, चेंजेस पॉसिबल हैं। सदर्न ब्रेव की टीम मुझे लगता है कम चेंज करेगी, काफ़ी हद तक आपने ससेक्स की जो काउंटी टीम देखी है उसके ऊपर बेस्ड है सदर्न ब्रेव की टीम, जिससे आपको ससेक्स के बहुत प्लेयर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। टू नेम फ्यू, यहाँ पे आपको Chris Jordan, George Garton, Danny Briggs, Tymal Mills, bowling तो पूरा लगभग आपको कहाँ का मिलता है, सदर्न ब्रेव का ही मिल जाता है, मतलब ससेक्स का। क्विंटन डिकॉक जब से आए हैं अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, लेकिन लास्ट मैच जो था वो सबसे अच्छा था, 72 रन किए। पॉल स्टर्लिंग ने दो मैच में अभी तक 20 किए हैं, पहले मैच में जीरो, दूसरे में 20, लेकिन कुछ ओवर भी कर सकते हैं। जेम्स विंस ने भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, दो मैच में पर्टिकुलरली 40 और 60 किया था। एलेक्स डेविस ने थोड़े थोड़े रन किए हैं हर मैच में। रॉस विटेले फिनिशर हैं इनकी टीम के, तेज खेलना पसंद करते हैं। आई थिंक एक इंग्लिश टी ट्वेंटी में इन्होंने छः छक्के भी लगा रखे हैं एक ओवर में, तो ध्यान रखना रॉस विटेले का। कॉलिन डी ग्रैंडहोम ये भी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन इन फॉर्म नहीं है, न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर हैं और इसी आउट ऑफ फॉर्म नेचर की वजह से इन्हें आगे वर्ल्ड कप के स्क्वाड में भी नहीं रखा गया है। क्रिस जॉर्डन है सोलह छः सत्रह दस, मतलब जॉर्डन ज़्यादा रन कर रहे हैं डी ग्रैंडहोम से। जॉर्ज गार्टन है, ये भी थोड़े रन भी कर लेते हैं, बहुत अच्छे फास्ट बॉलर हैं, हल्के बहुत रन भी कर सकते हैं। Danny Briggs spin bowler, Tymal Mills main death bowler और जैक लेंटॉन अच्छे खासे स्पिन गेंदबाज। सदर्न ब्रेव के लिए पांच विकेट लिए हैं जेक ने, जॉर्डन ने भी पांच लिए, डैनी ब्रिग्स ने तीन मैच में चार ली हैं, टिमाल मिल्स ने चार लिए हैं, रेगुलर डेथ बॉलिंग कर रहे हैं, थोड़े अनलकी रहे हैं, विकेट्स नहीं मिले। जॉर्ज गार्टन को यहाँ पे चार विकेट। क्रेग ओवरटन ने एक मैच खेला था ऑब्वियसली, लेकिन अब ये इंग्लैंड के टेस्ट स्क्वाड में थे, आपको ध्यान होगा। पॉल स्टर्लिंग दो मैच में जीरो विकेट, लियाम डॉसन चार मैच में जीरो, कॉलिन डी ग्रैंडहोम छह मैच में जीरो विकेट। दोस्तों जब आप अपनी टीम करने आएंगे सिलेक्शन में आपको विकेट कीपिंग में क्विंटन डिकॉक टॉप पे दिखेंगे और होने भी चाहिए बिकॉज उनका परफॉर्मेंस सबसे अच्छा रहा है। लास्ट मैच में सत्तर रन की इनिंग्स जोन की थी, बहुत अच्छी पारी थी। एडवांटेज यहाँ पे ये भी है क्विंटन डिकॉक का कि ये डेविस जो इनके टीममेट है उनके ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं। बाकी टॉम बेंटन भी कोई कमी नहीं है, प्लेयर बहुत अच्छे हैं, अपने दिन पे बहुत अच्छा कर सकते हैं। थोड़े आपको पता है आईपीएल में भी आए थे तब भी नहीं चले थे, एक दो मैच ही खेले थे। यहाँ पर भी एक मैच चले हैं, बाकी मैच नहीं। हालांकि इंग्लैंड इनका होम ग्राउंड है, चलना चाहिए मेरे हिसाब से एक ना एक मैच में, दो मैच अभी बाकी है, देखते हैं आज क्या करते हैं। फॉर द टाइमिंग क्योंकि स्पिन विकेट है, इनको आप प्रेफर कर सकते हो बिकॉज स्टंपिंग के भी पॉइंट्स मिल सकते हैं। फॉर द टाइमिंग मैंने इतना इनको प्रेफर नहीं किया। बल्लेबाजी में मैंने बेन डकेट को लिया है, टीम के बेस्ट बैट्समैन रहे हैं, बहुत ईजिली आप कह सकते हो चार मैचेस में पहले अच्छा खेला है, जब ये अच्छा नहीं किया टीम भी अच्छा नहीं करी। जेम्स विंस इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं सदर्न ब्रेव के, मुझे बहुत पसंद है, टेक्निकली साउंड बैट्समैन। इनकी एक क्रिटिसिज्म रही है कि ये अच्छे स्टार्ट्स को आगे कन्वर्ट नहीं कर पाते, बट बहुत फ्लुएंट प्लेयर है, मैंने पहले ही बोला है बहुत बार अपनी वीडियोस में, वेरी एलिगेंट वॉच और आपको याद होगा, मेरे को इन्होंने स्पेशली मेरे को पसंद क्यों मैं ग्रैंड लीग जिताई थी सिडनी सिक्सर्स के मैच में। Very good player Glenn Phillips देखो, मुझे बहुत पसंद है। आगे जब सीपीएल आएगी, अभी आपको 25 तारीख से सीपीएल स्टार्ट होने दिखेगी, जो हम फुल कवर करने वाले हैं। ठीक है फुल कवर करने वाले हैं, पहले बता दूँ सब्सक्राइब करके रख लो। एक एक मैच कवर करने वाले हैं और यहाँ से सिर्फ लेवल आपको आगे ही जाता दिखेगा, क्योंकि अगर हमने बीस दिन का ब्रेक किया था तो अंडर वर्क बहुत चल रहा था, यानी कि मेरे लिए डेवलपमेंट काम बहुत चल रहा था, आगे आपके लिए बहुत कुछ आने वाला है। इसके अलावा पॉल स्टर्लिंग है, ये दोनों प्लेयर मुझे बहुत अच्छे हैं। सीपीएल में तो बताया मैं इनको कैप्टनसी भी दूंगा ग्लेन फिलिप्स को, लेकिन फॉर द टाइमिंग ये थोड़ा नीचे भी आ रहे हैं। लेना मैं बहुत चाहता हूँ ग्लेन फिलिप्स को। इनफैक्ट जिस मैच में इन्होंने फिफ्टी करा था मैं उस मैच में भी लेना चाहता था। प्रॉब्लम ये है कि ग्लेन फिलिप्स को लेने के लिए हमें एक मेन बॉलर छोड़ना पड़ सकता है, तो थोड़ा सा देखते हैं, अगर हमें लगता है कि टीम में जगह बन रही है हम इनको फाइनल में पिक कर लेंगे। प्लेयर बहुत सॉलिड हैं, बहुत अच्छे काबिल प्लेयर हैं। इन्होंने न्यूजीलैंड के लिए आई थिंक हंड्रेड भी कर रखा है या नाइन्टी प्लस तो किया ही हुआ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। इयन कॉगबिन है, ये भी अच्छे प्लेयर है, ओपनिंग पे आ रहे हैं, काफ़ी लोग ट्राई कर लेंगे, ध्यान रखिएगा। ल्यू ड्यू प्यू भी अच्छे हैं, थोड़ी बहुत बॉलिंग भी कर लेते हैं, बट यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। रॉस विटल है, फिनिशर हैं। डीवन कॉनवे खेल नहीं रहे, लेकिन प्लेयर बहुत शानदार हैं, one of my favourite players of the future. मुझे लगता है फ्यूचर बहुत अच्छा और जल्दी फैब फोर में भी इनकी काउंटिंग हो सकती है, बट अगर फैब फोर में नहीं तो फैब फाइव बना के, यानी कि जिसमें आपको स्टीवन स्मिथ मिलते हैं, विराट कोहली मिलते हैं जिस कैटेगरी में, उस मैं कह सकता हूँ आगे उस कैटेगरी में आ सकते हैं, इतना टैलेंट है इनमें। डेलरे रॉलिंस हिटर हैं, आपको पता ही होगा, लेकिन यहाँ पे मौका नहीं मिल रहा। ओले पोप टेस्ट स्क्वाड में है और वहाँ पे भी इंजर्ड हो गए थे फर्स्ट मैच में। डेविड लॉयड यहाँ पे खेल नहीं रहे हैं, ग्लमॉर्गन के प्लेयर। ऑलराउंडर्स में जिमी नीशम एंड यहाँ पे क्रिस जॉर्डन, दोनों को मैंने ले लिया है। क्रिस जॉर्डन बॉलिंग ऑलराउंडर हैं, जेम्स नीशम बल्लेबाजी ज़्यादा करते हैं, बॉलिंग कम, लेकिन विकेट्स उन्होंने भी सात निकाली हैं, इनफैक्ट जॉर्डन से ज़्यादा। तो ये दोनों एक अच्छे दावेदार रहेंगे आपके सीवीसी के ग्रैंड लीग में। कॉलिन डी ग्रैंडहोम फॉर्म में नहीं है और बहुत इंटरेस्टिंग, ये ना फॉर्म में नहीं है, ग्रैंड लीग में मैं भी देख सकते हो, यहाँ पे नहीं। अगर आप नोटिस करोगे ये चारों प्लेयर स्पिन बॉलर्स हैं और चारों बल्लेबाजी भी करते हैं। पर्टिकुलरली स्पिन बॉलिंग कौन ज़्यादा करता है? मैट क्रिचली और Liam Dawson. Joshua Cobb main बल्लेबाज हैं जो थोड़ी स्पिन भी करते हैं। रियान हिगिंस कह सकते हो कि हिटर हैं, बहुत तेज़ रन करते हैं, इनकी बहुत पोटेंशियल है बड़े बड़े सिक्सेस लगाने की, प्लस आपको गेंदबाजी भी दे सकते हैं। मुझे लगता है कि वेल्श फायर बहुत गलती कर रही है रियान हिगिंस जैसा प्लेयर ना खिला के। अगर आज खेलते दिखें आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। अब देखिए मेरी बात बहुत गौर करना, एक ऐसा प्लेयर जिस पर कोई ध्यान नहीं देगा, लियम डॉसन। इनको अगर सदर्न ब्रेव खिलाती है ये क्यों अच्छे हो सकते हैं? मैं मानता हूँ अभी तक बाईस पॉइंट है, हमने अभी तक ट्राई किया भी नहीं किसी टीम में, लेकिन क्यों आज मैं कह रहा हूँ? बिकॉज ये बंदे पास ना इन सब में सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है। ये इंग्लैंड के लिए भी खेल रखा है और आज से ही नहीं, आज से तीन चार साल पहले भी खेला था। वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर, हैम्पशायर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने देखा होगा इंग्लिश टी ट्वेंटी में दो तीन विकेट ले जाते हैं, चालीस पचास रन कर जाते हैं, तो कैसे ना इनको टीम में लें। अब आप नोटिस करोगे यहाँ पे इनको यूजेज सही नहीं मिल रहा है, इनको बिल्कुल ही ख़राब तरीके से मेरे हिसाब से यूज़ कर रहे हैं। अगर इनको पावर प्ले के बाद गेंदबाजी दें, मुझे लगता है काफ़ी कामयाब बॉलर हैं और काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। जो इंग्लैंड का मैचेस हुए थे, आई थिंक कौन सी टीम से हुए थे, पाकिस्तान नहीं श्रीलंका से हुए थे, जब श्रीलंका का टूर वो था, तो ये स्क्वाड में थे। पूरी टीम को कोविड की वजह से अगले सीरीज से बाहर कर दिया गया था, जब स्टोक्स को बुलाया गया था। काफ़ी इंग्लैंड के नए प्लेयर आए थे जिसमें बेन डकेट भी मौजूद थे, उनको सबको खिलाया गया था, लेकिन लियाम डॉसन को उस स्क्वाड में नहीं रख पाए थे बिकॉज ये फर्स्ट स्क्वाड में थे और कोविड वाले लोगों में इनका भी नाम था, इनको कोविड नहीं था लेकिन क्योंकि बाकी लोगों में से किसी को था, इनको भी सेफ्टी के लिए नहीं रख सकते थे। तो ये रीज़न है कि लियाम डॉसन आपको थोड़ा सा कम खेलते दिखे हैं रिसेंट टाइम में, बट ये प्लेयर बहुत शानदार हैं, इन पे ध्यान रखना अगर खेलते हैं तो, ठीक है। स्पेशल फोकस किया वीडियो में इन पे। अब बॉलिंग करेंगे, यहाँ पे Qais Ahmad spin bowler, Danny Briggs spin bowler, दोनों को मैंने टीम में जगह दी। डेविड पाइन डेथ बॉलर है, प्रीमियम डेथ बॉलर, इनको जगह दी। जे क्लिंटन विकेट्स निकाल रहे हैं, अगेन स्पिन बॉलर। ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे प्लेयर्स देने की कोशिश कर रहा हूँ मैं टीम में। फिर यहाँ पे जॉर्ज गार्टन और टीमाल मिल्स है। जॉर्ज गार्टन थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर सकते हैं, ये फायदा है। स्टार्टिंग में ही लगभग पाँच और दस गेंद डाल देते हैं और Tymal Mills main death bowler हैं, इसलिए मैंने इनको प्रेफर किया। आप किसी भी बॉलर को छोड़ के ग्लेन फिलिप्स को ले सकते हो। ग्लेन फिलिप्स से ऊपर एडवांटेज टॉम बैंटन का है, ओपनिंग भी देंगे आपको और विकेट कीपिंग भी देंगे। नहीं, हमें ये दोनों भी नहीं लेने, तो ठीक है, ये दोनों नहीं लेने तो आप इन्हीं पांच के साथ जा सकते हो जो मैंने बॉलर्स रखे हैं, वरना मैं कोशिश करूंगा एक बॉलर की जगह या टॉम बैंटन या ग्लेन फिलिप्स रखूं। फाइनल टीम में थोड़ा टॉस पे देखते हैं क्या होता है। वुमेन मैच जो है आपको पता है, आपको शाम को उससे पिच का आइडिया लगेगा, वहां से आइडिया लगा के देखते हैं कि क्या करना है इस मैच में। मेरी कैप्टनसी इस वीडियो में बता दूं, मैं डीकॉक और वीसी जॉर्डन को बना रहा हूं, लेकिन फाइनल टीम में अगर कोई चेंज होता है प्लीज़ नोटिस करिएगा। फॉर द टाइमिंग मेरी यही सीवीसी है, Quinton de Kock and Chris Jordan, यानी कि मैं सदर्न ब्रेव जो कि फेवरेट टीम है जीतने को थोड़ा फेवर कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा वीडियो, कुछ सीख के गए, और आने वाले दिनों में हम मैक्सिमम मैचेस कवर करने की कोशिश करेंगे, तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट करते रहें। Thank you so much.